बारिश के मौसम में कामों को करना बेहद मुश्किल हो जाता है। उन्हीं कामों को आज बेहद आसान करेंगे करेंगे बहुत सारी बचत और बारिश के लिए ये बहुत ही यूज़फुल ट्रिक्स है। तो पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Welcome back to Shweta kitchen and tips. तो फ्रेंड्स, सबसे पहली ट्रिक है आज कपड़ों से रिलेटेड। तो अभी क्या है, बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में अगर बारिश होती है ना तो दो तीन दिन लगातार ही होती है, जिससे जो हम कपड़े धुलते हैं, आपने कई बार देखा होगा कपड़े सूख तो जाते हैं लेकिन उसमें अजीब सी बैड स्मेल होती है जो कि पहनने का भी मन नहीं करता जिसकी वजह से, और अगर पहन भी लिया तो किसी के पास बैठने का मन नहीं करता, बहुत ही गंदा लगता है। तो आपको एक छोटा सा काम करना है, कपड़ों को पलट कर लेना है, उसके बाद उसके ऊपर आपको पाउडर डालना है। जो भी आपका फेवरेट पाउडर हो, जिसकी खुशबू आपको पसंद हो, वो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पाउडर डाल दिया है और अच्छे तरीके से हाथों से फैला दिया है। ये पाउडर आपको लग रहा होगा कि इसके दाग पड़ जाएंगे पसीने होने की वजह से, या फिर अजीब सा धब्बा धब्बा सा होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, जैसे हम कपड़े धुलते हैं उस तरीके से पूरे ही पाउडर को कपड़ों में फैला के कुछ देर के लिए रख दीजिए, जैसे कि मैं रख रही हूँ। तो इससे क्या होगा, कपड़े में अच्छी सी खुशबू आ जाएगी और जो कपड़ों में ये पाउडर है ना, इसकी लेयर जब कपड़ों के अंदर तक बन जाएगी तो जब पसीना होगा तो ये हाथों के नीचे जो दाग पड़ जाता है पसीने का, वो भी नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे इसे मैंने खोला है और इसके बाद मैंने लिया है कपड़े धुलने वाला ब्रश, लेकिन ये ब्रश सूखा है, गीला ब्रश मत लीजिएगा। अब इसकी मदद से जो भी पाउडर इसमें लगा है, हल्के हाथों से ब्रश को चलाते हुए इसे निकाल दीजिए। तो इससे ये फैल भी जाएगा पूरे कपड़े में जहाँ नहीं फैला होगा, और पसीना होने के बाद कोई भी दाग धब्बा नहीं होगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये कपड़ा जो है आपका तैयार हो जाएगा पहनने के लिए। तो बस अब क्या करना है, इसे हल्का सा झटकना है, उसके बाद इसे सीधा करके आपको फोल्ड करके रख देना है। आप देख पा रहे हैं, लग रहा है कि मैंने इसके ऊपर पाउडर छिड़का था। तो बस इस तरीके से आप छोटे-छोटे ट्रिक्स को अपना के अपने कामों को बेहद आसान कर सकते हैं। अब ये पहनने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो ये ट्रिक अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो यहाँ पे ये रिलेटेड है फ़ोन से। तो देखिए फ्रेंड्स, फ़ोन बड़े बड़े हों या बच्चे सब यूज़ करते हैं और हम हाथों से इस तरीके से फ़ोन को टच करते हैं, इसका स्क्रीन चलाते हैं तो इस पर बहुत ही गंदगी बैठ जाती है, साथ ही साथ बहुत सारे बैक्टीरिया भी बैठ जाते हैं, जिस जिसके कारण ये इसमें जितनी भी गंदगी लगी होती है हाथों के थ्रू हमारे पेट में जाती है और बड़े हों या बच्चे सबकी तबीयत ख़राब होने का डर भी रहता है। तो आपको अपने फ़ोन को एक बार ज़रूर क्लीन कर लेना चाहिए, दो दिन में या फिर एक दिन में। तो इस तरीके से थोड़ा सा आपको इसके ऊपर कोलगेट लगाना है। यहाँ पे बहुत ही थोड़ा सा कोलगेट लगता है तो मैंने लगा दिया है। अब मैंने लिया है कॉटन और यहाँ पर आपको अंदर की तरफ ही इसे घुमाते हुए पूरे फ़ोन में फैला देना है, जैसे मैं फैला रही हूँ। देखिए आप खींचिएगा मत बाहर की तरह, नहीं तो जिधर से आप खींचेंगे उधर ये गंदगी जम जाएगी। कॉर्नर से लेते हुए आपको अंदर ही अंदर इसको इस तरीके से घुमाते हुए अच्छे से लगाना है और फिर क्लीन भी करते जाना है। तो आप देख पा रहे हैं किस तरीके से मैं कर रही हूँ, यही सेम प्रोसेस आपको अप्लाई करना है। उसके बाद एक कॉटन लेना है, पानी में भिगो के इसको अच्छे से निचोड़ लेना है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए अंदर की तरफ ही इसे हमें चलाना है, जैसे कि मैंने पहले कोलगेट को फैलाया था उसी तरीके से इसे अच्छे से क्लीन कर लेना है। यहाँ पर देखिए फ़ोन आपको क्लीन दिख रहा होगा। अब एक कोई सॉफ्ट सा कपड़ा ले लीजिए या फिर आप कॉटन का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर से वही प्रोसेस हमें अप्लाई करना है, फ़ोन को अंदर की तरफ ही क्लीन कर लेना, मतलब कि जो पानी वगैरह लगा होगा वो सब पहुँच जाएगा। तो ये देखिए फ़ोन बिल्कुल साफ़ हो चुका है। इस तरीके से अगर आप फ़ोन को रेगुलर साफ़ करते हैं और यूज़ करते हैं तो बीमारियों से दूर रहने का चांस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, हमें बीमारियां छू भी नहीं पाएंगी। तो इन छोटे-छोटे कामों से हम भी अपने परिवार को सुरक्षित रख सकते हैं। I hope ये ट्रिक पसंद आई हो। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी बारिश है और हम सब मिक्सी का यूज़ करते हैं, अक्सर डेली ही हो जाता होगा मसाले वगैरह पीसने के लिए। तो इसमें ना एक अजीब सी स्मेल भी आने लगती है और फिर जब इसे हम पोंछ पाछ के रखते हैं कवर करके, तो आपने देखा होगा कई बार इसमें नमी भी रह जाती है, जिसकी वजह से इसकी ब्लेड भी ख़राब हो जाती है, इसमें जंग भी लग जाती है और फिर हमारा मिक्सी का जार हो जाता है ख़राब। तो उसके लिए आप छोटा सा ट्रिक यूज़ कर सकते हैं, जो कि हम सबको बारिश में ये ट्रिक ज़रूर यूज़ करनी चाहिए। जब भी हम खाना बनाते हैं, गैस को ऑफ़ करते हैं, उसके बाद में गैस काफ़ी गर्म होती है, मतलब बर्नर इसका गर्म होता है, तो बंद गैस के ऊपर आपको इसे रखना है कुछ मिनट के लिए, क्योंकि ये बंद है गैस तो इसका कोई भी नुकसान नहीं होगा, ना ही गैस का और ना ही मिक्सी के जार का। कुछ मिनट इसके ऊपर रख दीजिए, फिर आप इसे निकालिए तो मिक्सी का जार पूरी तरह सूख चुका होगा और जो भी जंग वगैरह लगने का चांस होगा, जो बैड स्मेल होगी, सब खत्म हो जाएगी। अब यहाँ पे देखते हैं, बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, ये है साबुन से रिलेटेड। तो देखिए फ्रेंड्स, साबुन क्या है ना, बड़े बच्चे सब यूज़ करते हैं और बच्चों को तो कई बार साबुन और पानी से खेलने का बहुत ही मन होता है और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा साबुन नुकसान भी हो जाता है। और अभी तो बारिश है, आप कैसे भी रख दीजिए साबुन गलता ही है। तो आप कपड़े वाला ब्रश लीजिए और उसके ऊपर इस तरीके से आप साबुन को रख सकते हैं, जिससे कि साबुन का सारा पानी निकल जाएगा और ये बिल्कुल भी नहीं गलेगा। और एक ट्रिक आपको बताती हूँ, जो कि बच्चे अगर हैं आपके घर में तो आप इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि बच्चों से ना बहुत ही ज़्यादा साबुन को बचाना चाहिए। इस तरीके से आप कील ले लीजिए और साबुन के अंदर एक होल कर लीजिए। देखिए इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। अब आप कह रहे होंगे होल क्यों कर रही हूँ, होल कर रही हूँ, आप पूरा वीडियो देखिए तभी तो समझ आएगा ना। यहाँ पे मैंने इसमें होल कर लिया है और आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही आसानी से हो जाता है। और बारिश में अगर आपका साबुन दस दिन चलता है ना, तो मान के चलिए कि इस ट्रिक के थ्रू एक महीने चलेगा, तो हो गई ना काफ़ी ज़्यादा बचत। अब यहाँ पे देखिए इसमें अच्छा सा होल बन चुका है। अब यहाँ पे यूज़ करना है धागे का, तो धागा जल्दी से टूट जाएगा पानी पाके, इसलिए मैं इस तरीके से थ्रेडिंग वाला धागा यूज़ कर रही हूँ। ये धागा जल्दी से सड़ेगा नहीं, जल्दी से टूटेगा नहीं, तो मैंने इसे डबल करके ले लिया है। साबुन में होल किया था उसमें इसे डालकर इस तरीके से बांध लेना है ऊपर की तरफ। तो ये यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसे दोनों ही सिरों को पकड़ के इसमें गांठ लगा देनी है और ये जो है तैयार हो चुका है। अब इसका यूज़ कैसे करना है वो बताती हूँ। तो देखिए जब आप इस तरीके से साबुन को कहीं भी हैंग करके रखेंगे तो छोटे बच्चे जो है ना, उनका हाथ इतना ऊपर रखिएगा कि उनका हाथ थोड़ा पहुंच सके।
तो जब वो बार बार हाथ ऊपर करेंगे तो वो एक ही दो बार कर पाएंगे, उसके बाद वो थक जाएंगे, तो आपका जो साबुन है वो बचा रह जाएगा, वो बार बार यूज़ नहीं कर पाएंगे। सिर्फ उन्हें जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी तभी इसका यूज़ कर पाएंगे। और इस तरीके से जब आप हाथों को धुलेंगे उसके बाद साबुन का जितना भी पानी होगा वो सब निकल जाएगा और ये बिल्कुल सूखा सूखा सा रहेगा। तो बारिश के मौसम में इस ट्रिक का यूज़ ज़रूर कीजिए, साबुन बहुत ही ज़्यादा दिनों तक चलेगा। अब यहाँ पे अगले ट्रिक देखते हैं, ये है लहसुन से रिलेटेड। तो देखिए फ्रेंड्स, लहसुन सबके घर में यूज़ होता है, सुबह शाम इसको छीलना ही पड़ता है। लेकिन इसे जब हम छीलते हैं तो इसको छीलने के लिए ना हमें बहुत मशक्क़त करनी पड़ती है। कई बार तो जब इसे हाथों से हम छीलते हैं तो जो नेल्स होते हैं, इसका जो मुंह है उससे तोड़ना पड़ता है और उसकी वजह से नेल्स के अंदर इसका रस लग जाता है, जिससे कि नाखून में काफ़ी ज़्यादा जलन होती है और कई बार तो काफ़ी दिनों तक इसमें दर्द भी बन जाता है। तो बस एक छोटा सा काम आपको करना है, आपको अपने घर में रखा हुआ कोई भी टूटा कप ले लेना है और उसके बाद लहसुन को खोल लेना है और जो और जो इसका ऊपर वाला पार्ट है जो बहुत ज़्यादा सख्त होता है तो उसे इसके ऊपर पटक देना है। तो इस तरीके से वो टूट जाएगा और बहुत ही आसानी से आप इसे छील पाएंगे। अगर ये काम आप एक बार करके देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये देखिए, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से जब इसका ऊपर का पार्ट टूट जाता है, मतलब इसका माउथ वाला पार्ट जो है वो इस तरीके से टूट जाता है ना, देखिए दब के निकल जाता है। बस आपको हल्का सा इसमें चाकू लगाना है और ये देखिए तुरंत से ही लहसुन छिल जाता है। इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से फटाफट से बहुत सारे लहसुन छील पाएंगे सिर्फ एक टूटे कप की मदद से। ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके अपना प्यार भरा सपोर्ट दीजिए।